हेलो एवरीवन, आज हम Maths का फर्स्ट चैप्टर स्टार्ट करेंगे which is relations and functions. Relations and functions के बेसिक कंसेप्ट के बारे में आप क्लास 11th में भी पढ़ चुके हैं। इस चैप्टर में हम रिलेशंस एंड फंक्शंस के टाइप्स के बारे में पढ़ेंगे। आजकल टेक्नोलॉजी इतनी एडवांस हो गई है कि हमारे हर किसी काम को करने के लिए कोई ना कोई मशीन बनी हुई है। अब हर मशीन के पीछे एक बेसिक कंसेप्ट ये होता है कि हम उस मशीन को एक इनपुट देते हैं एंड हमने उस मशीन को कुछ इस तरह से डिजाइन किया हुआ होता है कि वह मशीन एक स्पेसिफिक इनपुट के लिए एक स्पेसिफिक आउटपुट देती है। फॉर एग्जाम्पल, आपने अपने घरों में लगे हुए फैंस को देखा होगा, उनके इनपुट के लिए रेगुलेटर्स लगे हुए होते हैं। जब आप रेगुलेटर्स को एक लेवल से चेंज करते हो तो फैन की स्पीड भी एक फिक्स्ड अमाउंट से चेंज हो जाती है। मतलब आपने रेगुलेटर से कुछ इनपुट दिया एंड आउटपुट के तौर पर हमारे फैन की स्पीड चेंज हो गई। अब आप यदि सभी मशीन्स को देखो तो सभी मशीन्स इसी कंसेप्ट पर वर्क करती हैं कि हम उनमें कुछ इनपुट देते हैं एंड मशीन उस पर्टिकुलर इनपुट के लिए एक पर्टिकुलर आउटपुट देती है। बेसिकली ये सभी मशीन एक फंक्शन की तरह वर्क करती हैं जिसमें हम कोई इनपुट देते हैं एंड ये मशीन अपनी डिजाइन के अकॉर्डिंग आउटपुट प्रोवाइड करती हैं। अब हम एक और एग्जांपल देखते हैं। लेट किसी मोबाइल में एक number 123456 dummy name से सेव है, तो यदि आप सर्च ऑप्शन में 123456 एज एन इनपुट देते हो तो ये हमें आउटपुट में डमी नेम शो करता है। लेकिन मोबाइल में एक और फैसिलिटी होती है कि यदि हम सर्च ऑप्शन में आउटपुट को ही इंसर्ट करें, मतलब हम डमी ही इंसर्ट करें, तो यह हमें उस आउटपुट के करस्पॉन्डिंग इनपुट की वैल्यू भी दे देता है, यानी कि मोबाइल हमें नंबर शो कर देगा। तो ये आउटपुट से इनपुट प्राप्त करने की प्रोसेस इनवर्स फंक्शन होती है एंड इसके बारे में भी हम डिटेल में इसी चैप्टर में पढ़ने वाले हैं। तो इस चैप्टर में हम रिलेशन और उसके टाइप्स के बारे में पढ़ने वाले हैं। इसके बाद हम फंक्शन एंड उसके टाइप्स के बारे में भी पढ़ेंगे। फिर हम कंपोजिशन ऑफ फंक्शंस के बारे में पढ़ेंगे। इसमें हम ये देखेंगे कि एक फंक्शन के अंदर दूसरा फंक्शन किस तरह वर्क करता है। इसके बाद हम इन्वर्टिबल फंक्शन और इनवर्स फंक्शन के बारे में पढ़ेंगे।
इस चैप्टर के लास्ट में हम बाइनरी ऑपरेशन के बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए अब हम अपना पहला टॉपिक स्टार्ट करते हैं which is relation and its types. इस टॉपिक में हम ये पढ़ेंगे कि रिलेशन कितने टाइप का होता है और उन्हें हम किस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं। इस टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले हम रिलेशन के कुछ कंसेप्ट्स को रिवाइज कर लेते हैं। आप प्रीवियस क्लास में पढ़ चुके हैं कि ऑर्डर्ड पेयर क्या होता है। उसके बाद आपने कार्टेशियन प्रोडक्ट के बारे में भी पढ़ा एंड आप पिछली क्लास में ही रिलेशंस के बारे में भी पढ़ चुके हो। तो चलिए अब एक रिवीजन पर बेस्ड एक रिकॉल टेस्ट कर लेते हैं। इस क्वेश्चन में हमें दो अलग-अलग रिलेशंस के एरो डायग्राम्स दिए गए हैं। तो सबसे पहले आपको इन दोनों रिलेशंस को सेट ऑफ ऑर्डर्ड पेयर्स की फॉर्म में लिखना है और उसके बाद दोनों रिलेशंस के लिए domain, codomain and range find करनी है। तो इस क्वेश्चन को आप खुद से सॉल्व करने की ट्राई कीजिए। So please pause the video here and take two minutes to solve this question. I hope आप सभी ने इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया होगा एंड इसका सॉल्यूशन अब आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हो। अब इस वीडियो में हम टाइप्स ऑफ रिलेशंस के बारे में पढ़ने वाले हैं। इसमें हम वेरियस टाइप्स ऑफ रिलेशंस के बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहला टाइप है एम्प्टी रिलेशन। नेक्स्ट हम पढ़ेंगे यूनिवर्सल रिलेशन। इसके बाद है reflexive relation. Then next type है सिमेट्रिक रिलेशन एंड सबसे एंड में हम पढ़ेंगे ट्रांजिटिव रिलेशन। तो चलिए अब हम इन सभी को वन बाय वन डिटेल में पढ़ लेते हैं। First is empty relation. कोई रिलेशन आर जो कि सेट ए में डिफाइन है, एम्प्टी रिलेशन होगा यदि सेट ए का कोई भी एलिमेंट किसी भी एलिमेंट से रिलेटेड ना हो। इसे हम मैथमेटिकली इस तरह से डिनोट करते हैं कि R is equal to phi and हम जानते हैं कि सेट ए में डिफाइंड कोई भी रिलेशन ए क्रॉस ए का सबसेट होता है, तो फाई भी ए क्रॉस ए का सबसेट होगा। इसे हम एक एग्जांपल से समझते हैं। Let set A is equal to one comma two comma three and एक रिलेशन आर सेट ए में इस प्रकार डिफाइन है कि R is equal to set of ordered pairs A comma B and A and B के लिए कंडीशन दे रखी है कि A minus B is equal to five. Since ये रिलेशन सेट ए से ए में डिफाइन है तो A and B both belong to set A.
तो हम यहाँ से क्लियरली देख सकते हैं कि सेट ए के किन्हीं भी दो एलिमेंट्स का डिफरेंस फाइव नहीं हो सकता। मतलब हमें कोई भी ऐसा ऑर्डर्ड पेयर नहीं मिलेगा जो कि इस रिलेशन को सेटिस्फाई करे। So we can say that R is an empty relation. इसे हम एक एरो डायग्राम से भी समझ सकते हैं। यहाँ रिलेशन आर सेट ए से ए में डिफाइन है एंड क्वेश्चन में जो कि कंडीशन गिवन थी a minus b is equal to five, तो इस कंडीशन को कोई भी ऑर्डर पेयर सेटिस्फाई नहीं करेगा, इसलिए इस एरो डायग्राम में कोई भी एरो नहीं आएगा। रिलेशन का अगला टाइप है यूनिवर्सल रिलेशन। जैसा कि नाम से ही स्पष्ट है कि माना कोई रिलेशन आर सेट ए में डिफाइन है, तब यदि सेट ए का प्रत्येक एलिमेंट सेट ए के सभी एलिमेंट से रिलेटेड है, तब वह यूनिवर्सल रिलेशन कहलाता है। अब सिंस प्रत्येक एलिमेंट सभी एलिमेंट से रिलेटेड है, तो इसका मतलब Cartesian product A cross A relation R के इक्वल होगा। तब हम इसे मैथमेटिकली इस प्रकार डिनोट करेंगे कि R is equal to A cross A. इसे भी हम एक एग्जांपल से समझ सकते हैं। Let A is equal to one comma two and एक relation R set of order pairs की फॉर्म में हमें गिवन है। यहाँ हम क्लियरली देख सकते हैं कि सेट ए का एलिमेंट वन सेट ए के दोनों एलिमेंट्स वन एंड टू से रिलेटेड है। इसी प्रकार टू भी दोनों एलिमेंट से रिलेटेड है। और यदि हम ए क्रॉस ए निकालें तो भी हमें इन्हीं ऑर्डर पेयर्स का सेट मिलेगा। मतलब यह रिलेशन ए क्रॉस ए के बराबर ही है। So we can say that R is an universal relation. इसे हम एरो डायग्राम से भी समझ सकते हैं। इस एरो डायग्राम में रिलेशन आर इस प्रकार डिफाइन है कि वन वन से रिलेटेड है एंड वन टू से भी रिलेटेड है। इसी प्रकार टू वन से रिलेटेड है एंड टू टू से भी रिलेटेड है। तो हम इस एरो डायग्राम से भी देख सकते हैं कि जो रिलेशन आर है वह ए क्रॉस ए के इक्वल है। तो अभी तक आप empty relation and universal relation के बारे में पढ़ चुके हो। तो अब हम रिलेशन के अगले टाइप के बारे में पढ़ेंगे जो कि है रिफ्लेक्सिव रिलेशन। माना कोई रिलेशन आर सेट ए में डिफाइन है, तब यदि सेट ए का प्रत्येक एलिमेंट खुद से भी रिलेटेड हो तो वह रिफ्लेक्सिव रिलेशन होता है। मैथमेटिकली हम इसे लिखते हैं element A is related to A for all A belongs to set A.
इसे हम एक एग्जांपल से समझते हैं। Let set A is equal to one comma two comma three and एक रिलेशन दे रखा है जो कि हमें सेट ऑफ ऑर्डर्ड पेयर्स की फॉर्म में गिवन है। तो हम यहाँ से क्लियरली देख सकते हैं कि सेट ए के एलिमेंट्स वन, टू एंड थ्री खुद से भी रिलेटेड हैं, क्योंकि इस रिलेशन में ordered pairs one comma one, two comma two and three comma three included है, which means दिया गया रिलेशन रिफ्लेक्सिव रिलेशन होगा। इसे हम एरो डायग्राम से भी समझ सकते हैं। यहाँ रिलेशन आर सेट ए से ए में इस प्रकार डिफाइन है कि वन वन से रिलेटेड है एंड वन टू से भी रिलेटेड है। इसी तरह एलिमेंट टू टू से रिलेटेड है एंड टू थ्री से भी रिलेटेड है एंड एलिमेंट थ्री थ्री से रिलेटेड है। तो हम यहाँ से देख सकते हैं कि इस रिलेशन के अकॉर्डिंग सेट ए के सभी एलिमेंट खुद से भी रिलेटेड हैं, इसलिए ये गिवन रिलेशन रिफ्लेक्सिव रिलेशन होगा। रिलेशन का नेक्स्ट टाइप है सिमेट्रिक रिलेशन। माना एक रिलेशन आर सेट ए में डिफाइन है and A and B set A के कोई दो एलिमेंट्स हैं, तब यदि एलिमेंट ए एलिमेंट बी से रिलेटेड है एंड एलिमेंट बी भी एलिमेंट ए से रिलेटेड है तो वह सिमेट्रिक रिलेशन होता है। मतलब यदि ए बी से रिलेटेड है तो सिमेट्रिक होने के लिए बी भी ए से रिलेटेड होना चाहिए। इसे हम मैथमेटिकली इस प्रकार डिनोट करते हैं कि यदि A is related to B then B should be related to A for all A and B belong to set A. इसे हम एक एग्जांपल से समझते हैं। Let set A is equal to one comma two comma three and एक रिलेशन हमें सेट ऑफ ऑर्डर्ड पेयर्स की फॉर्म में गिवन है। तो हम यहाँ से देख सकते हैं कि यदि वन टू से रिलेटेड है तो टू भी वन से रिलेटेड है, क्योंकि इस रिलेशन में दोनों ही order pairs one comma two and two comma one included हैं, तो यह एक सिमेट्रिक रिलेशन होगा। इसे हम एरो डायग्राम से भी समझ सकते हैं। रिलेशन आर सेट ए से ए में इस प्रकार डिफाइन है कि वन वन से रिलेटेड है, वन टू से भी रिलेटेड है, टू टू से रिलेटेड है एंड टू वन से भी रिलेटेड है। तो हम यहाँ से क्लियरली देख सकते हैं कि वन टू से रिलेटेड है एंड टू भी वन से रिलेटेड है, तो इसलिए यह सिमेट्रिक रिलेशन होगा।
यहाँ इंपॉर्टेंट कंसेप्ट ये है कि ये जरूरी नहीं है कि सभी एलिमेंट्स एक दूसरे से रिलेटेड हों, जैसा कि अभी हमने रिफ्लेक्सिव रिलेशन में पढ़ा था। वहां हमने देखा था कि सभी एलिमेंट्स स्वयं से भी रिलेटेड होने चाहिए, लेकिन यहां ऐसा नहीं है। यहां ओनली कंडीशन ये है कि यदि कोई भी एक एलिमेंट किसी दूसरे एलिमेंट से रिलेटेड है, तब वह दूसरा एलिमेंट भी पहले एलिमेंट से रिलेटेड होना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल, मान लो इस रिलेशन में एक ऑर्डर्ड पेयर 1, 3 भी है, तब इस रिलेशन के सिमेट्रिक होने के लिए यह जरूरी है कि ऑर्डर्ड पेयर 3, 1 भी इसी रिलेशन में होना चाहिए, तभी यह एक सिमेट्रिक रिलेशन होगा। I hope आपको reflexive relation and symmetric relation समझ में आ गया होगा एंड इन दोनों में डिफरेंस भी समझ में आ गया होगा। इस वीडियो में हम रिलेशन के लास्ट टाइप के बारे में पढ़ने वाले हैं, जो कि है ट्रांजिटिव रिलेशन। माना एक रिलेशन आर सेट ए में डिफाइन है and A, B and C set A के एलिमेंट्स हैं, तब यदि एलिमेंट ए एलिमेंट बी से रिलेटेड है and element B element C से रिलेटेड है, तब उस रिलेशन के ट्रांजिटिव होने के लिए यह जरूरी है कि ए भी सी से रिलेटेड हो। मतलब यदि ordered pairs A comma B and B comma C relation R के एलिमेंट्स हैं, तब उस रिलेशन आर के ट्रांजिटिव होने के लिए यह जरूरी है कि ordered pair A comma C भी उसी रिलेशन में हो। इसे हम मैथमेटिकली इस प्रकार डिनोट करते हैं कि element A is related to element B and B is related to C, then A should be related to C for all A, B and C belong to set A. इसे हम एक एग्जांपल से समझते हैं। Let set A is equal to 1 comma 2 comma 3 and एक रिलेशन हमें सेट ऑफ ऑर्डर्ड पेयर्स की फॉर्म में गिवन है। तो हम यहां से क्लियरली देख सकते हैं कि 1 2 से रिलेटेड है एंड 2 3 से रिलेटेड है एंड 1 3 से भी रिलेटेड है। तो ये जो गिवन रिलेशन है वह ट्रांजिटिव रिलेशन होगा। इसे हम एरो डायग्राम से समझते हैं। रिलेशन आर कुछ इस तरह से डिफाइन है कि 1 1 से रिलेटेड है एंड 1 2 से रिलेटेड है एंड 1 3 से भी रिलेटेड है। इसी प्रकार 2 1 से रिलेटेड है एंड 2 2 से रिलेटेड है एंड 2 3 से भी रिलेटेड है।
तो अब यदि हम इस एरो डायग्राम से भी देखें तो वन टू से रिलेटेड है एंड टू वन से रिलेटेड है एंड ट्रांजिटिव रिलेशन की कंडीशन के अकॉर्डिंग वन वन से रिलेटेड होना चाहिए, जो कि यहाँ रिलेटेड है। इसका मतलब कि जो गिवन रिलेशन है वह ट्रांजिटिव होगा। इसे हम एक दूसरे कॉम्बिनेशन से भी देख सकते हैं। यहाँ हम देख सकते हैं कि टू वन से रिलेटेड है एंड वन थ्री से रिलेटेड है, तो ट्रांजिटिव होने के लिए टू थ्री से रिलेटेड होना चाहिए and ordered pair two comma three यहाँ प्रेजेंट है, तो यहाँ भी हमारे ट्रांजिटिव रिलेशन की कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है। अब हम एक और एग्जाम्पल लेते हैं। इस एग्जाम्पल में हमें एक relation set of ordered pairs की फॉर्म में गिवन है। अगर हम यहाँ से चेक करें तो वन टू से रिलेटेड है एंड टू वन से रिलेटेड है, तो इस रिलेशन के ट्रांजिटिव होने के लिए वन वन से रिलेटेड होना चाहिए और हम यहाँ देख सकते हैं कि वन वन भी एक इसका ऑर्डर्ड पेयर है। इसका मतलब यह रिलेशन एक ट्रांजिटिव रिलेशन होना चाहिए। लेकिन यदि हम किसी दूसरे सेट ऑफ ऑर्डर्ड पेयर्स को देखें, फॉर एग्जाम्पल यदि यहाँ देखें कि वन टू से रिलेटेड है एंड टू थ्री से रिलेटेड है, तो इस रिलेशन के ट्रांजिटिव होने के लिए वन थ्री से रिलेटेड होना चाहिए, यानी कि एक ऑर्डर्ड पेयर इसमें वन कॉमा थ्री भी होना चाहिए, जो कि नहीं है। इसका मतलब यह रिलेशन ट्रांजिटिव रिलेशन नहीं होगा। तो यहाँ से हम ये कंक्लूड कर सकते हैं कि यदि ऑर्डर्ड पेयर का कोई एक कॉम्बिनेशन ट्रांजिटिव रिलेशन के कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहा है तो वह रिलेशन ट्रांजिटिव होगा, ये हम नहीं कह सकते। इसके लिए हमें सारे पॉसिबल ऑर्डर्ड पेयर्स देखने होंगे, यानी कि हमें ए, बी एंड सी की सभी पॉसिबल वैल्यूज के लिए ये चेक करना होगा कि यदि ordered pairs A comma B and B comma C किसी रिलेशन में इंक्लूडेड हैं तो उसके ट्रांजिटिव होने के लिए यह जरूरी है कि ordered pair A comma C भी उसी रिलेशन में हो। अगर ए कॉमा सी उस रिलेशन में नहीं होगा तो वह रिलेशन ट्रांजिटिव नहीं होगा। तो अब आपको रिलेशंस के सभी टाइप्स अच्छी तरह से समझ में आ गए होंगे। अब टाइप्स ऑफ रिलेशन में लास्ट एंड सबसे इंपॉर्टेंट कंसेप्ट ये है कि यदि कोई relation reflexive, symmetric and transitive है तो वह रिलेशन इक्विवेलेंस रिलेशन कहलाता है। इस टॉपिक से एग्जाम में ज्यादातर क्वेश्चंस इक्विवेलेंस रिलेशन पर बेस्ड ही पूछे जाते हैं।
तो चलिए अब हम एक क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। इस क्वेश्चन के दो पार्ट हैं एंड दोनों ही पार्ट में हमें अलग अलग रिलेशंस दे रखे हैं और हमें ये चेक करना है कि ये given relation reflexive, symmetric and transitive है या नहीं। तो चलिए अब हम इसका सॉल्यूशन देखते हैं। सबसे पहले हम फर्स्ट पार्ट की बात करते हैं, जिसमें हमें एक सेट ए कुछ इस तरह से गिवन है एंड एक रिलेशन है जो कि set of ordered pairs x comma y है एंड एक्स एंड वाई में एक रिलेशन दे रखा है कि three x minus y is equal to zero. अब since रिलेशन R set A में डिफाइन है तो एक्स एंड वाई दोनों ही सेट ए के एलिमेंट होंगे। तो हम सबसे पहले इस रिलेशन के लिए ऑर्डर्ड पेयर फाइंड करते हैं। सिंस रिलेशन है three x minus y is equal to zero, तो हम सबसे पहले x की वैल्यू वन रखते हैं एंड इसके करस्पॉन्डिंग हमारे y की वैल्यू मिलेगी थ्री। इसी प्रकार हम x की अलग अलग वैल्यूज रख के y की वैल्यूज निकाल सकते हैं। अब आपने यहां देखा कि x is equal to five के लिए y की वैल्यू हमें 15 मिल रही है, लेकिन एलिमेंट 15 सेट A का एलिमेंट नहीं है। That means 15 does not belongs to A। अब इसी प्रकार यदि आप x की वैल्यूज 5 से बड़ी लोगे तो उसके करस्पॉन्डिंग जो भी y की वैल्यू आएगी वो सेट A में बिलोंग नहीं करेगी, इसलिए वो सभी इस रिलेशन के ऑर्डर्ड पेयर्स नहीं होंगे। तो अब हम रिलेशन R के ऑर्डर्ड पेयर्स आसानी से लिख सकते हैं, जो कि कुछ इस प्रकार होंगे। अब हम इस रिलेशन के सबसे पहले रिफ्लेक्सिव होने के लिए चेक करते हैं। हम पढ़ चुके हैं कि कोई भी रिलेशन रिफ्लेक्सिव तभी होगा जबकि उसका प्रत्येक एलिमेंट स्वयं से रिलेटेड हो। इसका मतलब वन वन से, टू टू से, थ्री थ्री से एंड सो ऑन फोर्टीन फोर्टीन से रिलेटेड होना चाहिए। लेकिन यदि हम रिलेशन को देखें तो हम वहां से कह सकते हैं कि ये सभी ऑर्डर्ड पेयर्स आर में बिलोंग नहीं करेंगे। इसका मतलब रिलेशन आर रिफ्लेक्सिव नहीं होगा। अब हम सिमेट्रिक के लिए देखते हैं। सिमेट्रिक के लिए हम पढ़ चुके हैं कि यदि ए बी से रिलेटेड है तो बी भी ए से रिलेटेड होना चाहिए। इसके लिए हम रिलेशन आर में से एक एलिमेंट वन कॉमा थ्री लेते हैं एंड ये सिंस आर का एक एलिमेंट है।
तो इसके सिमेट्रिक होने के लिए ऑर्डर्ड पेयर थ्री कॉमा वन भी आर में होना चाहिए, लेकिन हम देखते हैं कि थ्री कॉमा वन आर का एलिमेंट नहीं है। That means given relation R symmetric भी नहीं है। अब हम ट्रांजिटिव के लिए चेक करते हैं। ट्रांजिटिव के लिए हमने कंडीशन पढ़ी थी कि यदि ए बी से रिलेटेड है एंड बी सी से रिलेटेड है तो उस रिलेशन के ट्रांजिटिव होने के लिए ए सी से भी रिलेटेड होना चाहिए। तो अब यदि हम आर के ऑर्डर पेयर्स को देखें तो हम वहां देख सकते हैं कि वन थ्री से रिलेटेड है एंड थ्री नाइन से रिलेटेड है। तो इस रिलेशन के ट्रांजिटिव होने के लिए वन नाइन से रिलेटेड होना चाहिए, यानी कि वन कॉमा नाइन रिलेशन का ऑर्डर्ड पेयर होना चाहिए। लेकिन हम यह देखते हैं कि वन कॉमा नाइन इस रिलेशन का ऑर्डर्ड पेयर नहीं है। That means given relation transitive relation भी नहीं होगा। अब मुझे उम्मीद है कि आपको यह समझ में आ गया होगा कि हम reflexive, symmetric and transitive relation के लिए किस प्रकार कंडीशन से चेक करते हैं। अब इसी प्रकार हम सेकंड पार्ट के लिए भी ये सभी कंडीशंस चेक करेंगे। सेकंड पार्ट में हमें सेट ए कुछ इस तरह का दिया हुआ था एंड रिलेशन आर कुछ इस तरह से डिफाइन था। तो अब हम सबसे पहले रिफ्लेक्सिव के लिए चेक करते हैं। किसी भी रिलेशन के रिफ्लेक्सिव होने के लिए ordered pair x comma x उस रिलेशन में लाई करना चाहिए और इस रिलेशन की डेफिनेशन के अकॉर्डिंग यदि x comma x इसका एक एलिमेंट है तो x x से डिविजिबल होना चाहिए। एंड हम जानते हैं कि प्रत्येक नंबर खुद से भी डिविजिबल होता है। इसका मतलब इस रिलेशन के ऑर्डर्ड पेयर्स कुछ इस तरह के होंगे जो कि सेट आर में लाई करेंगे। That means given relation reflexive relation होगा। अब हम सिमेट्रिक के लिए चेक करते हैं। तो हम यहां से देख सकते हैं कि ऑर्डर्ड पेयर टू कॉमा फोर इस रिलेशन का एक एलिमेंट होगा क्योंकि फोर टू से डिविजिबल होता है। अब इस रिलेशन के सिमेट्रिक होने के लिए यह जरूरी है कि फोर कॉमा टू भी इस रिलेशन में लाई करे, लेकिन ऑर्डर्ड पेयर फोर कॉमा टू इस रिलेशन का एलिमेंट नहीं होगा क्योंकि टू फोर से डिविजिबल नहीं होगा, इसलिए गिवन रिलेशन सिमेट्रिक रिलेशन नहीं होगा। अब हम ट्रांजिटिव के लिए चेक करते हैं। इसके लिए हम ये एज्यूम करते हैं कि ordered pairs x comma y and y comma z R में बिलोंग करते हैं। That means y x से डिविजिबल होगा एंड z y से डिविजिबल होगा। तो हम यहां से कह सकते हैं कि z x से डिविजिबल होगा। That means ordered pair x comma z भी इसी रिलेशन का एक एलिमेंट होगा। तो हम यहां से कह सकते हैं कि यह रिलेशन ट्रांजिटिव रिलेशन होगा।
तो चलिए अब हम एक और क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। इस क्वेश्चन में हमें एक रिलेशन आर दिया हुआ है एंड ये relation R set of real numbers के सेट आर से आर में डिफाइन है और हमें ये चेक करना है कि गिवन रिलेशन रिफ्लेक्सिव, सिमेट्रिक या ट्रांजिटिव होगा या नहीं। तो चलिए अब हम इसका सॉल्यूशन डिस्कस करते हैं। क्वेश्चन में रिलेशन आर कुछ इस तरह से डिफाइन है। तो अब हम सबसे पहले रिफ्लेक्सिव के लिए चेक करते हैं। तो इस रिलेशन के रिफ्लेक्सिव होने के लिए यह जरूरी है कि ordered pair a comma a इस रिलेशन का एक एलिमेंट हो। जब ए कॉमा ए इस रिलेशन का एक एलिमेंट होगा तो वह इस रिलेशन की कंडीशन को भी सेटिस्फाई करेगा, जो कि होगी a is less than equal to a cube. तो जब आप a की एक या एक से बड़ी कोई भी वैल्यू लोगे तो वह इस कंडीशन को सेटिस्फाई करेगा। लेकिन यदि आप a की वैल्यू वन से छोटी लोगे तो वह इस कंडीशन को सेटिस्फाई नहीं करेगा। फॉर एग्जाम्पल, यदि हम a की वैल्यू वन बाई टू लें तो रिलेशन की गिवन कंडीशन के according we get one by two is less than equal to one by two का होल क्यूब। एंड जब हम इसे सॉल्व करेंगे तो हम वहां से देखेंगे कि यह इनइक्वलिटी ट्रू नहीं है। That means ordered pair one by two comma one by two इस रिलेशन आर का एलिमेंट नहीं होगा। तो हम कह सकते हैं कि यह रिलेशन रिफ्लेक्सिव नहीं होगा। अब इसी तरह आप सिमेट्रिक एंड ट्रांजिटिव के लिए भी चेक कर सकते हैं। तो इस रिलेशन के सिमेट्रिक एंड ट्रांजिटिव होने की कंडीशंस को आप खुद से चेक करने की कोशिश कीजिए। तो अब आप इस वीडियो को तीन मिनट के लिए यहीं पॉज कीजिए और इसको आगे सॉल्व करने की कोशिश कीजिए। I hope आप में से काफी स्टूडेंट्स ने इस क्वेश्चन को कंप्लीटली सॉल्व कर लिया होगा। तो चलिए अब हम इसका सॉल्यूशन आगे डिस्कस करते हैं। हम सिमेट्रिक के लिए चेक करते हैं। तो ऑर्डर्ड पेयर वन कॉमा थ्री इस रिलेशन आर का एक एलिमेंट होगा, क्योंकि यह इस रिलेशन की कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहा है। अब इस रिलेशन के सिमेट्रिक होने के लिए यह जरूरी है कि ऑर्डर्ड पेयर थ्री कॉमा वन इसी रिलेशन का एक एलिमेंट होना चाहिए, लेकिन ऑर्डर्ड पेयर थ्री कॉमा वन इस रिलेशन का एलिमेंट नहीं होगा, क्योंकि यह इस रिलेशन की कंडीशन को सेटिस्फाई नहीं कर रहा है, इसलिए गिवन रिलेशन सिमेट्रिक नहीं होगा।
अब हम ट्रांजिटिव के लिए चेक करते हैं। तो जब हम ट्रांजिटिव के लिए चेक करेंगे तो हम देखते हैं कि ये दोनों ऑर्डर्ड पेयर इस रिलेशन आर के एलिमेंट होंगे, क्योंकि ये दोनों ही इस रिलेशन की कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहे हैं। लेकिन 3,6 बाई फाइव इस रिलेशन का एलिमेंट नहीं है, क्योंकि यह इसकी कंडीशन को सेटिस्फाई नहीं कर रहा है, इसलिए गिवन रिलेशन ट्रांजिटिव भी नहीं होगा।